नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK news update पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पेश आपके सामने भाई लेटेस्ट अपडेट के साथ haryana panchayat chunav और cet exam में क्या होगा पहले भाई, तो बड़ा फैसला रहेगा। अब अगर पंचायत चुनाव नवंबर में होते हैं तो cet exam फिर से डेट एक्सटेंड होने की संभावना रहेगी। आप सभी को पता है पाँच छः नवंबर को cet exam लेने के लिए बोला गया है। तो हरियाणा यहाँ पे देखोगे आप, हरियाणा पंचायत राज संस्थाओं के चुनाव की घोषणा तीन अक्टूबर को होगी और तीस अक्टूबर को पहला चुनाव संभव है भाई। बात करें इस डेटों की तो यहाँ पे आप देखोगे कंप्लीट जानकारी यहाँ पे दी गई है। तीन अक्टूबर को राज्य चुनाव आयुक्त पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव आयोग की घोषणा कर सकता है और पैंतीस दिन का शेड्यूल होगा। आयुक्त की घोषणा के बाद जिला आयुक्त जो है, जिला जो उपायुक्त हैं वो नोटिस जारी कर देंगे। इसके लिए पाँच दिन कार्य दिवस के होने चाहिए। इस तरह पाँच दिन आठ अक्टूबर तक पूरे होंगे और रविवार की छुट्टी नौ अक्टूबर को होगी। इस तरह दस अक्टूबर से नामांकन पत्र भरे जा सकेंगे। चौदह अक्टूबर शुक्रवार तक नामांकन पत्र भरे जा सकते हैं। बात करें भाई डेटों की तो पहले चरण के जो चुनाव हो वो तीस अक्टूबर को हो सकते हैं, बीच में दो दिन गैप रहेगा। दूसरे चरण का चुनाव तीन नवंबर को हो सकता है और तीसरे चरण का छः नवंबर को। तो आपको पता है या ये तीन को है, फिर छः को है और फिर नौ को नवंबर में। और यहाँ लिखा कि इनमें दो दिन ऊपर नीचे हो सकते हैं दैनिक सवेरा की रिपोर्ट के अनुसार। अगर इसमें दो दिन नीचे होते हैं तो पाँच को जाएंगे, अगर इसके दो दिन ऊपर होते हैं तो चार को जाएगा ये। तो कहने का मतलब क्या है, cet exam तो खतरे में है ही है भाई। सरकार की सुविधा अनुसार काम होगा। पंचायत चुनाव कराने की पूरी तैयारी में है, cet exam को ये एक्सटेंड कर सकते हैं, संभावना रहेगी पूरी। आप सभी को पता है अगर इन डेटों में जो ये cet exam है और इन्हीं डेटों में अगर पंचायत चुनाव की घोषणा हो जाती है तो cet exam को ही आगे डिगाया जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। हिसार जिले में आदमपुर पंचायत चुनाव, आदमपुर पंचायत समिति और जिला परिषद हिसार में ड्रा सात अक्टूबर तक हो जाएगा भाई। इसका फैसला सात अक्टूबर तक कर दिया जाएगा भाई। तो ये आपके लिए जानकारी रहेगी। cet exam पर फिर से खतरा हो गया है। पाँच छः नवंबर का जो cet exam होना है एक्सटेंड होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, क्योंकि पंचायत चुनाव को तो ये एक्सटेंड करेंगे नहीं। और इसी नवंबर के अंदर ही जो है आपको पता है पंचायत चुनाव होना है, इन्हीं डेटों के दरमियान जो है चुनाव होगा। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। cet exam के लिए फिर से खतरा बढ़ गया है। बत्तीस हज़ार पदों पे जो भर्ती होगी ग्रुप सी के लिए, उसका जो एग्जाम होने वाला है वो आगे एक्सटेंड हो सकता है फिर से। हालांकि पाँच छः नवंबर की घोषणा मुख्यमंत्री ने की थी विधानसभा में, तो अब इसका इंतज़ार रहेगा क्या कुछ करेंगे ये। तीस अक्टूबर को पहला चरण होगा, तीन अक्टूबर को इसकी घोषणा हो जाएगी। क्या कुछ होगा क्या कुछ नहीं, तो कुछ समय का इंतज़ार रहेगा। आज दो तारीख हो चुकी है, कल को ही इसकी जो घोषणा कर दी जाएगी दोस्तों। तो ये अपडेट रहेगी आपके लिए। जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, शेयर जरूर करें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। इसी के साथ thank you दोस्तों।